हेलो फ्रेंड, आज हम बनाने वाले हैं पत्ता गोभी के एकदम यूनिक सब्ज़ी। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करिएगा, आप लोगों को ज़रूर पसंद आने वाला है। एक बार ये रेसिपी आप अगर आपने बना लिया पत्ती गोभी का तो आप नॉनवेज खाना भूल जाएँगे। तो ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें एक बर्तन ले लेना है, उसमें थोड़ा सा हम तेल डालेंगे। इससे क्या है कि हम यहाँ पे बेसन डालेंगे तो वो चिपकता नहीं है बर्तन में। तो बस हमने एक कटोरी यहाँ बेसन ले लिया है, बेसन को डालेंगे बर्तन में। अब हमने यहाँ लिया है छोटे साइज़ का पत्ता गोभी, उसे हमने चॉप कर लिया है इस तरह से। अगर आप चाहे तो इसे ग्राइंडर जार में भी चॉप कर सकते हैं, लेकिन एकदम बारीक नहीं पीसना है। इस तरह से छोटे छोटे एकदम बारीक सा चॉप करना है इसे। तो यहाँ हमने लिया है जीरा तो इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच करीब जीरा, आधा चम्मच करीब हमने सौंफ ले लिया है, सौंफ डालेंगे अब हम। और यहाँ लिया आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर तो लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे, धनिया पाउडर डालेंगे, हल्दी पाउडर डालेंगे। तो हमने चौथाई चौथाई चम्मच ले लिया है धनिया पाउडर, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। नमक डालेंगे टेस्ट के अनुसार, चौथाई चम्मच लेंगे हींग तो हींग हमारा बहुत तेज़ नहीं है तो हमने इसे चौथाई चम्मच लिया है। अगर तेज़ हींग हो तो थोड़ा डालिए। और हमने यहाँ लिया है गरम मसाला तो गरम मसाला भी हमने चौथाई चम्मच लिया है। अब इसमें डालेंगे अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का पेस्ट तो हमने एक चम्मच अदरक, हरी लहसुन का पेस्ट डाल दिया और इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है तो धनिया डालेंगे थोड़ा सा हम। धनिया डालने से भी बहुत अच्छा इसका टेस्ट आता है। तो बस हमें इसे अच्छे से हल्के हाथों से मिक्स करना है, पानी हमें नहीं डालना है अभी। पत्ता गोभी में फ्रेंड पानी खुद का होता है, इसलिए ये जो है बेसन और पत्ता गोभी अच्छे से मिक्स हो जाता है, इसका बढ़िया सा डो बन जाता है, पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हमने यहाँ लिया है एकदम चुटकी भर करीब खाने वाला सोडा। अगर आप इसको डालते हैं तो इससे जो है गट्टा जो है बहुत सॉफ्ट बनता है, ये जो कोफ्ता बनाएँगे। और अगर नहीं, अगर ये सोडा डालना पसंद करते हैं तो आप इसमें तेल ऐड कर सकते हैं दो चम्मच। तो बस हमने इस तरह से डो बना के तैयार कर लिया। अब चले, चलते हैं इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें कढ़ाई में डालना होगा तेल। तो हमने यहाँ सरसों का तेल लिया है, तेल को हम डालेंगे। तो तेल हमें लेना है चार चम्मच। और इसमें हमने डाल दिया एक तेज़पत्ता और एक बड़ी इलायची लिया है, दो छोटी इलायची ले लिया है ग्रीन वाली। और हमने एक चम्मच एक दालचीनी ले लिया है एक इंच करीब, और दो लौंग लेना है यहाँ पे, चार से पाँच हमने काली मिर्ची ले लिया है। तो ये साबुत मसाले हैं, तो साबुत मसाला डाले, डालने से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और इसमें हम डालेंगे चॉप किया हुआ दो प्याज। और इसे चलाते हुए हमें अच्छा से भूनना है, तो सुनहरा होने तक प्याज को अच्छे से भून लेना है।
तो यहाँ देख सकते हैं प्याज कितना बढ़िया भुन गया है, सुनहरा हो गया है प्याज हमारा। अब हम इसमें ऐड करेंगे अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का पेस्ट जो हमने बना के रखा था। फ्रेंड, हमने इसे कूट के लिया है और अगर आप चाहे तो इसे ग्राइंडर जार में अच्छे से पेस्ट भी बना सकते हैं और बाज़ार का भी यूज़ कर सकते हैं। बस हमें इसे अच्छे से भुनना है अदरक लहसुन को भी, क्योंकि इसमें से लहसुन का जो कच्चापन हो वो निकल जाना चाहिए। तो हमने दो मिनट तक इसे भून लिया। अब हमने इसमें हींग डाल दिया। चौथाई चम्मच करीब हमें हींग लेना है। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर का प्यूरी। तो हमने तीन टमाटर का प्यूरी बना लिया था फ्रेंड, इस तरह से पहले ही बना के रख लिया था तो उसे डाल दिया। और इसे हमें अच्छे से भूनना है टमाटर का प्यूरी और प्याज को अच्छे से जब तक भून ना जाए तब तक हमें इसे चलाते हुए अच्छे से भून लेना है। तो यहाँ देखिए हमारे, हमने टमाटर को दो मिनट तक भून लिया। अब इसमें हम डालेंगे कुछ बेसिक मसाले। तो धनिया पाउडर डालेंगे डेढ़ चम्मच करीब, लाल मिर्ची पाउडर एक चम्मच, हल्दी पाउडर एक चम्मच डालेंगे। बस इन मसालों को डाल के हमें अच्छे से फिर से इसे भूनना है। तो हम इसमें डालेंगे नमक, जिससे कि ये मसाला जो है फटाफट भून जाता है नमक डालने से। फ्रेंड, आपको अगर हमारी ये रेसिपी अच्छी लग रही होगी तो आप हमारे चैनल को ज़रूर लाइक करिएगा और कमेंट्स करके मैं ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी रेसिपी कैसे लगे। और जो भी हमारे नए व्यूवर्स हो वो सब्सक्राइब करना ना भूले। तो हमने ग्रेवी को रख दिया है ढक के एकदम लो फ्लेम पे, ताकि ये अच्छे से तेल इसका छोड़ दे और मसाले में। और यहाँ पे हमने लिया है जो डो, तो उसे हमने इस तरह से हाथों में तेल लगा के रोल बना के तैयार करें। चार रोल बन के तैयार है। तो यहाँ देखिए ग्रेवी भी हमारा अच्छे से भुन गया है। तो जब तक ग्रेवी में जो हम तेल न छोड़े तब तक हमें इसे भुनना है अच्छे से। अब हमने इसमें डाल दिया एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर और इसे भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है सब्ज़ी में। तो बस एक गिलास हमने इसमें पानी ऐड कर दिया। फ्रेंड, ग्रेवी आप अपने हिसाब से पतला या गाढ़ा बना सकते हैं, आप जैसा भी पसंद करते हो। तो आज हम बनाएँगे थोड़ा गाढ़ा ग्रेवी, क्योंकि हमें ये जो सब्ज़ी बना रहे हैं वो चावल के साथ खाने के लिए। तो हमने यहाँ ले लिया एक जाली वाला बर्तन, इसमें तेल लगा लिया और बस मसाले का ग्रेवी जो हमने बनाया है उसी के ऊपर हमने इसे रख दिया स्टीम होने के लिए। तो आप चाहे तो इसे अलग से भी स्टीम कर सकते हैं। तो ये हमारा जो है रोल स्टीम हो गया है, बस हम इसे काट लेंगे। तो ये हमारे जो कोफ्ते हैं इस तरह से बन जाते हैं। तो हम इसे काट के बना रहे हैं। आप चाहे तो गोल गोल इसे बना के भी कोफ्ता तैयार कर सकते हैं। और ये फ्रेंड हम बिना फ्राई किए हुए आज कोफ्ते बना रहे हैं। आप चाहे तो इस रोल को फ्राई भी कर सकते हैं, हल्का सा सेलो फ्राई करके भी इस, इस ग्रेवी के साथ में ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए हमारा ग्रेवी अच्छे से पक गया है। बस हम इसमें ये कोफ्ते ऐड करेंगे।
हमने कोफ्ते सारे ऐड कर दिया, इसमें थोड़ा सा हमने बचा लिया था। ये ऐसे खाने में भी अच्छा लगता है फ्रेंड, अगर आप इसे स्नैक्स के तौर पे, नाश्ते के तौर पे थोड़ा सा खाते हैं ना तो इसे बहुत ही अच्छा लगता है। आप इसे चाय के साथ में या ऐसे ही खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है ऐसे भी खाने में। और इसमें हम लास्ट में डालेंगे गरम मसाला और धनिया पत्ती डालेंगे। और ये हमारा देखिए सब्ज़ी बन के तैयार है। तो आपको कैसा लगा ये सब्ज़ी का रेसिपी आप हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट करके, और एक बार ज़रूर बनाइएगा। आपने एक बार इस तरीके से हमारे तरीके से बना लिया ना फ्रेंड, इसे बार बार बनाएंगे, ये मेरी गारंटी है। बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी बना है। यहाँ देखिए हमारा सब्ज़ी बन के तैयार है। अब आपको सर्व करके इसे दिखाते हैं। आज हम इसे चावल के साथ में सर्व करेंगे फ्रेंड। आप चाहे तो इसे रोटी, पराठा, पूड़ी किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो ये बच्चे बड़े सभी को पसंद आने वाला सब्जी है फ्रेंड। पत्ता गोभी बहुत से बच्चे नहीं खाते, अगर इस तरह से आप बना के खिलाएंगे तो वो ज़रूर पसंद करेंगे। तो फ्रेंड आपको कैसा लगा ये ज़रूर बताइएगा। आज देखिए यहाँ पे चावल के साथ में इसे सर्व करें तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया इसका देखने में लग रहा है और इसका टेस्ट तो पूछिए नहीं, बहुत ही डिलीशियस लगता है खाने में। तो आप फुल वीडियो ज़रूर देखिएगा फ्रेंड, और आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में। यहाँ पे हमने बनाया है मिर्ची का अचार दही वाला, तो ये वीडियो भी आप देख।